Welcome back friends, welcome to our YouTube channel indiabud dot com. तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि SSC je का भी पेपर आपके होने वाले हैं, ये सितंबर या अक्टूबर में आपके होने की संभावना है। तो इसी के माध्यम में, इसी के मद्देनजर रखते हुए हम आपको एक वीडियो के माध्यम से हर एक चीज़ आपको यहाँ पर डिस्कस करेंगे। जैसा कि आप हमारे थंबनेल में देख रहे हैं, SSC je का आपको exam pattern होता है, जो कि फर्स्ट अपेयरिंग बच्चे हैं, यानी कि पहली बार जो अपेयर हो रहे हैं वो उनके लिए बहुत हेल्पफुल होगा और उनको जानना जरूरी होगा कैसे कैसे इसके पैटर्न होते हैं। और इसके जो सभी ब्रांच के जो सिलेबस हैं, इंक्लूडिंग आपके जी एस हो गए और आपके इंटेलिजेंस हो गए, यानी कि आपके रीजनिंग हो गए, जनरल इंटेलिजेंस वो भी हो गया आपका। फिर उसके बाद SSC je जो आपका है उसमें स्ट्रेटजी आपको क्या है उसको भी हम लोग देखेंगे। फिर तो आप एक समझ सकते हैं कि एक ही वीडियो में हम सब कुछ आपको समझाने का कोशिश करेंगे। तो आइए इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखें फ्रेंड्स। तो आगे चलने से पहले जैसा मैंने आपको बताया कि तो टॉपिक्स देख लें। तो टॉपिक्स में आपको हम क्या क्या डिस्कस करने जा रहे हैं, टॉपिक बाय टॉपिक डिस्कस करेंगे। तो आपके इसमें सबसे पहले हम पैटर्न बताएंगे, पेपर वन का पैटर्न कैसा होगा, पेपर टू का पैटर्न कैसा होगा, सिलेबस आपका क्या है। सिलेबस में आपके general intelligence, general awareness, civil engineering, mechanical engineering और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के सिलेबस होंगे। और लास्ट में हम लोग स्ट्रेटेजी आपको बताएंगे कि आपको उसको कैसे कैसे प्रिपेयर करना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो आगे चलने से पहले अभी तक हमारे फेसबुक ग्रुप को आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया, ग्रुप को ज्वाइन कर ले, पेज को नहीं लाइक किया है पेज को लाइक कर लें, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर फॉलो करें, फेसबुक पे, ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे, गूगल प्लस पे। और अभी तक हमारे चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है और पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल बटन को भी प्रेस कर लें, क्योंकि आपके इससे कोई भी अपडेट आपका अपडेट किया जाएगा यूट्यूब पे तो आपके पास उसको नोटिफिकेशन जाएगा। तो टेलीग्राम भी ज्वाइन करना चाहते हैं तो टेलीग्राम का लिंक आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, वहां से आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं और भी यूजफुल आपके लिंक आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम लोग देखते हैं कि पैटर्न क्या है। तो पैटर्न आपका क्या है इसमें कि आपको जैसे कि पैटर्न SSC je का जो है हमेशा से चलते ही आया है। पहले तो ये दोनों पेपर जो होते थे वो ऑफलाइन होते थे, लेकिन अब ऑनलाइन होते हैं। तो यहाँ पे क्या है आपका एग्जाम मोड आप देख सकते हैं। देखो आपका पेपर वन होगा, पेपर वन होगा आपका कंप्यूटर बेस्ड होगा, जो कि आपके ऑनलाइन होगा, सी बी टी, ठीक है ठीक है फ्रेंड्स, उसको सी बी टी बोलते हैं। पेपर जो टू होगा, अब इसमें कितने मार्क्स के होंगे ये भी मैं डिस्कस करूंगा line by line. Paper two जो होगा आपके pen and paper based mode होगा, जो कि आपके ऑफलाइन होगा। ठीक है, ऑफलाइन होगा जिसमें आपको क्वेश्चन को सॉल्व करने होंगे पेपर पे। यहाँ पे दो नंबर ऑफ पेपर्स होंगे वो दो होंगे, जैसा कि आपको बता दिया मैंने, पेपर वन और पेपर दो टू। क्वेश्चन पेपर के टाइप किस तरह से होंगे, तो क्वेश्चन पेपर के जो फर्स्ट के टाइप हो आपके एम सी क्यू होंगे, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, यानी कि पेपर वन के, समझ गए। पेपर टू का आपका पेन पेपर है तो आपको क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे, आप इसको भी ध्यान में रखेंगे। एग्जाम ड्यूरेशन होगा दो आवर्स का होगा फ्रेंड्स, टू आवर्स यानी कि आपके एक सौ बीस मिनट्स के होंगे, जो कि आपके पेपर वन के लिए भी है और पेपर टू के लिए भी है। टोटल मार्क्स जो होंगे फ्रेंड्स वो आपके पेपर वन में देख सकते हैं। पेपर वन की अगर हम बात की जाए तो पेपर वन में आपके दो सौ मार्क्स के होते हैं और पेपर टू की बात की जाए तो पेपर टू में आपके तीन सौ मार्क्स के होते हैं। लेकिन आपके जो एग्जाम ड्यूरेशन होंगे वो आपके दो आवर्स ही होंगे, ये भी ध्यान रखेंगे आप लोग। मार्किंग स्कीम की हम बात करते हैं तो एक मार्क होगा आपके पर क्वेश्चन पे, केवल पेपर वन के लिए, समझ गए। पेपर टू के लिए आपके अलग अलग होंगे, दस मार्क्स का कुछ होगा क्वेश्चन, कुछ पांच मार्क्स के होंगे, कुछ पंद्रह के भी होंगे, कुछ बीस के भी हो सकते हैं, इस तरीके से होंगे, ठीक है। अब आपके निगेटिव मार्किंग होती है हर एक एग्जामों में, आपको पता है, तो zero point two five marks आपके डिडक्ट हो जाएंगे अगर आप एक क्वेश्चन गलत करते हैं तो। तो इस तरीके से आपका हो गया निगेटिव मार्किंग और आपके ये हो गए पैटर्न पूरा। हम आगे देखेंगे पेपर वन के लिए। पेपर वन में क्या क्या होता है, कौन कौन से सब्जेक्ट होते हैं, कितने टाइम का होता है और कैसा होता है पेपर। तो पेपर जो वन होता है आपका, वो आपका होता है paper one M C Q type का होता है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपके उसमें रहेंगे। इसमें आपके जो सब्जेक्ट आते हैं वो होता है आपका General Intelligence and Reasoning, जिसको आप लोग पचास मार्क्स के बोल सकते हैं, आपके पचास मार्क्स के होते हैं ये General Intelligence and Reasoning की बात की जाए। जनरल अवेयरनेस होता है दूसरा जो पेपर आपका होता है, लेकिन सब साथ ही में मिक्स होते हैं। आपके पहले आगे मान लो रीजनिंग आ गया, उसके बाद जनरल अवेयरनेस आ गया, आपके टेक्निकल आ गया, यहाँ पे आपके हो जाते हैं पचास मार्क्स के, तो ये भी आपके पचास मार्क्स के हो गए। और जनरल इंजीनियरिंग में अब हम लोग आ जाते हैं, तो जो जो ब्रांच के हैं, जैसे कि अगर सिविल वाले होंगे, स्ट्रक्चरल वाले, तो सिविल के पेपर उनको होंगे, और आपके जनरल इंजीनियरिंग में इलेक्ट्रिकल के होंगे तो इलेक्ट्रिकल का होगा, और आपके सी पार्ट अगर बात करते हैं तो जनरल इंजीनियरिंग में आप लोग मैकेनिकल के होंगे तो मैकेनिकल का होगा। इन्हीं तीनों ब्रांच के लिए करवाया जाता है आपको, जैसा कि पता है। और इनका जो मार्क्स होगा वो कितना होगा फ्रेंड्स, हंड्रेड मार्क्स का होगा। और जो देख सकते हैं आप, तो टोटल आपका कितना हो गया, आपका दो सौ मार्क्स के हो गए। कितने घंटे के लिए, दो घंटे के लिए। तो टोटल आपके दो सौ मार्क्स दो घंटे के लिए, जिसमें से आपके रीजनिंग आपका है पचास और पचास जनरल अवेयरनेस, और आपके सिविल और इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल के लिए अलग अलग हंड्रेड मार्क्स के होते हैं। अगर देखा जाए तो इसकी टाइम की बात की जाए तो इसके सभी को मिला के आपके दो आवर्स की टाइम दी जाती है। अगर पेपर आपके दस बजे से स्टार्ट होता है तो आपको बारह बजे तक पेपर चलेगा। इस तरह से एग्जाम ड्यूरेशन और टाइमिंग होती है इसकी। ठीक है फ्रेंड्स, कोई डाउट नहीं होगा आप इसमें। आगे हम लोग देखेंगे पेपर दो की बात करते हैं। पेपर दो में आपका क्या होता है, पेपर दो होता है आपका कन्वेंशनल टाइप का होता है, जिसमें आपके पेन पेंसिल वाले बोल सकते हैं, यानी कि पेपर पे आपको सॉल्व करने होंगे क्वेश्चन को।
इसमें से देखिए हम लोग क्या होता है, इसमें आपका ना जी एस होता है ना रीजनिंग होता है, सीधे आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड होते हैं। जैसे कि आपके सिविल स्टूडेंट है तो सिविल के होंगे, अगर आप इलेक्ट्रिकल हैं इलेक्ट्रिकल के होंगे, मैकेनिकल हैं तो मैकेनिकल के होंगे। और जो मैक्सिमम मार्क्स होगा इनका ये आपके तीन सौ मार्क्स के होंगे। और आपका जो टाइमिंग होगा ये आपके टाइम दिए गए दो आवर्स के, जो कि मान लो आप अगर दो बजे से स्टार्ट होता है मैक्सिमम देखते हैं दो बजे से होता है तो आपके चार बजे तक पेपर चलेंगे। तो ये हो गया पूरा डिटेल आपके पेपर वन और पेपर टू के बारे में। अब हम लोग सिलेबस डिस्कस करते हैं फ्रेंड्स। तो सबसे पहले हम लोग जो सिलेबस डिस्कस करेंगे, जाकर पता है कि दो हज़ार उन्नीस में आपके पेपर आने वाले हैं, तो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग का हम लोग देखेंगे। इसमें से कौन कौन से टॉपिक्स आपके पूछे जाते हैं और कौन कौन से पे ज्यादा फोकस करना चाहिए। तो आपका है एनालॉजी, सिमिलरिटीज, सिमिलरिटीज भी आती है क्वेश्चन। आपके पास अच्छे बुक्स हैं, how to, मैं बुक्स के बारे में आपको बताऊंगा। रीजनिंग के बुक्स में कल कल के वीडियो में आपको अच्छे अच्छे बुक्स आपके जितने भी बुक्स के बारे में हैं सब डिस्कस करेंगे। जिनको नहीं है वो परचेज कर सकते हैं। अभी भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जिनको समझ में जो बुक आ रहा है अच्छा लग रहा है तो वो उसको परचेज कर सकते हैं। अन्यथा हम कल वीडियो बनाएंगे, उसके बाद आप देख सकते हैं उसको कि कौन कौन से बुक आपको परचेज करने हैं। डिफरेंसेस है आपके, यानी कि स्पेस विजुअलाइजेशन भी आपके होंगे, प्रॉब्लम सॉल्विंग आपके जो न्यूमेरिकल टाइप के होते हैं वो होंगे, अर्थमेटिक कंप्यूटेशन होते हैं वो हो गया आपका जजमेंट करने के लिए आता है। फिर उसके बाद डिसीजन मेकिंग है आपके सिलेबस में, विजुअल मेमोरी है, डिस्क्रिमिनेशन होंगे, ऑब्जर्वेशन, यानी देखो ऑपरेशन ऑब्जर्वेशन हो गया एक अलग, इसमें आपके रिलेशनशिप कॉन्सेप्ट हो गया फ्रेंड्स, जिससे ब्लड रिलेशन ही समझ सकते हो आप इसको। अर्थमेटिकल रीजनिंग हो गया आपके, वर्बल एंड फिगर क्लासिफिकेशन हो गया, अर्थमेटिकल नंबर सीरीज हो गया आपका। उसके बाद आपका अदर एनालिटिकल फंक्शन हो गया, abstract idea, symbols and their relationships आपके सिलेबस में है। और इसमें आपके फिगर वाले ज्यादा क्वेश्चन पूछते हैं, तो आप लोग इसको भी देख लेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो सबको मैं डिफाइन कर दिया अलग अलग। आप अगर इसको चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट काट के रख सकते हैं इन सब सिलेबस के, या आप नोट डाउन कर सकते हैं। अब हम लोग देखते हैं जनरल अवेयरनेस में दो हज़ार उन्नीस के लिए जो आपका पेपर है उसमें क्या क्या पूछेगा आपसे। तो आपको सबसे पहले आपको करंट अफेयर्स होना चाहिए। करंट अफेयर्स आपके दोनों से होना चाहिए, वर्ल्ड से भी और इंडिया का भी, ठीक है। ये आपको दोनों से अपडेट होना चाहिए। और इसमें आपके मैं करंट अफेयर्स का तुरंत ही क्लास स्टार्ट करने वाला हूँ, क्योंकि बहुत सारे एग्जामों में आपके करंट अफेयर्स, और मैं कोशिश करूंगा कि मैं हिंदी में करूं क्योंकि जो समझ लेंगे अच्छे से सभी लोग। और एक और चीज है India and its neighbouring countries, उसके बारे में भी आपको आइडिया होना चाहिए कि आपका भूटान में क्या चल रहा है, अफगानिस्तान में क्या चल रहा है, पाकिस्तान में क्या चल रहा है, वहाँ के राष्ट्रपति कौन है, वहाँ के प्रधानमंत्री कौन है, इसके बारे में भी आपसे पूछ सकता है। अब आपका आता है हिस्ट्री से भी रहेगा क्वेश्चन, कल्चर से रहेगा, जैसे कि आपके फोक डांस होते हैं, बहुत सारे तरह के डांस होते हैं, आपकी कौन से डांस से कौन प्रसिद्ध हैं, कौन, बहुत सारे तरह का क्वेश्चन देखते होंगे, मैं करवाऊंगा सभी चीजों को। फिर से आपके ज्योग्राफी हो गए, ज्योग्राफी भी आपसे पूछा जाएगा।
उसके बाद आपके इकोनॉमिक साइंस, देखो फ्रेंड्स इकोनॉमिक साइंस सभी लोग छोड़ के जाते हैं, लेकिन आप देखोगे इससे यानी कि करंट अफेयर्स में कुछ तो मिक्स हो जाता है और कुछ आपके देखोगे कि कुछ क्वेश्चन आपके नॉर्मल से रहते हैं, बजट के अलावा मैं बता रहा हूँ, बजट तो आपके करंट अफेयर्स में ही आ जाएगा, लेकिन इकोनॉमिक्स अगर बात की जाए तो कुछ उसके अलावा आता है, जैसे कि मार्केट मार्केटिंग वैल्यू के बारे में आपका हो गया, फिर से उसके बाद आपका ओलियोग्राफी ये सब करके जो होते हैं वो आता है। General polity and scientific research पे भी क्वेश्चन आएंगे, यानी कि पॉलिटिकल साइंस और आपका साइंटिफिक रिसर्च। नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका सिलेबस किसके लिए अब स्टार्ट होता है, अब टेक्निकल के लिए होता है, जो कि आपका सबसे पहले हम जो दिखा रहे हैं वो किसके लिए, आपका सिविल एंड स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग के लिए। और मैं आपको यहाँ पे मेंशन कर दूं, बहुत सारे लोग पूछते हैं, कमेंट भी करेंगे कि सर इसका क्या होता है, कैसा पैटर्न होता है, तो मैं आपको बता देता हूँ, इस डिप्लोमा लाइक का होता है, ठीक है। अब मैं बुक भी बता दूंगा आपको कल कि उस बुक से आप लोग पढ़ोगे तो आप मैक्सिमम मार्क्स कर लोगे, मैं आपको दिखा दूंगा अच्छे से। तो कल के वीडियो को जरूर देखें आप लोग, नहीं तो मैं लिंक भी दे दे रहा हूँ अभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां से आप लोग परचेज कर सकते हैं। बहुत सारे डिफरेंट तरह के बुक्स जो हैं आपके। सबसे पहला जो है आपका बिल्डिंग मटेरियल्स, हर एक एग्जाम में पूछते हैं आपके सिविल इंजीनियरिंग के लिए एक, एक समझिए तो बेस है आपका। फिर सर्वेइंग भी उसी तरह का समझ सकते हैं, ये भी आपका बेस है। तो सर्वे बिल्डिंग मटेरियल्स आपके मैक्सिमम आपको आने चाहिए, इसमें क्वेश्चन की वेटेज भी आप लोग देखोगे तो ज़्यादा होता है। फिर से आपके सॉइल मैकेनिक्स हो गए, थ्योरी ऑफ स्ट्रक्चर हो गया आपका, आर सी सी डिजाइन और स्टील डिजाइन, ये भी आपके इसमें है। हाइड्रोलिक्स हो गए, जितने भी वाटर वाले पोर्शन होते हैं वो इसमें और इरिगेशन इंजीनियरिंग में लिए जाते हैं। <clears throat> फिर से है friends transportation engineering, transportation engineering से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, लेकिन आपका रेलवे से क्वेश्चन नहीं होता है तो आप रेलवे इंजीनियरिंग नहीं पढ़ेंगे, ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग। उसके बाद आपका एनवायरमेंट इंजीनियरिंग, इससे भी आपको अच्छे खासे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बी ओ डी वाला आप देखोगे ज़्यादा क्वेश्चन आपके रहते हैं, टैंक वैंक से, ट्रिपलिंग ट्रिकलिंग फिल्टर से, ये सब क्वेश्चन आपके इन्वायरमेंट में आते हैं। उसके बाद आपका कंक्रीट टेक्नोलॉजी से भी क्वेश्चन रहेगा और एस्टिमेटिंग, कॉस्टिंग एंड वैल्यूएशन, इससे भी आपके अच्छे खासे क्वेश्चन आ जाते हैं। तो आप इन सभी टॉपिक्स को करके जाएंगे पेपर में। दो हज़ार उन्नीस के लिए आपका सिविल जो और स्ट्रक्चर का जो सिलेबस है वही है। हम लोग आगे देखते हैं मैकेनिकल ब्रांच के लिए। तो मैकेनिकल ब्रांच का एक देखोगे तो आपका सिलेबस ज़्यादा है, लेकिन ये छोटे छोटे हैं तो आप इसको कवर कर सकते हैं। मैकेनिकल वालों के लिए सबसे पहले theory of mechanics and machine design, engineering mechanics and strength of material, properties of pure substance, first law of thermodynamics, second law of thermodynamics. देखो इसको अलग अलग कर दिया गया है, इसी चलते इसमें ज्यादा लग रहा है आपका कि ज्यादा सिलेबस है। I C engine combustion, air standard cycle for I C engine, I C engine performance, फिर यहाँ भी है दिया हुआ कंबशन के बाद I C engine cooling and lubrication. देखो उसमें मैंने एक ही जगह कर दिया था सिविल वालों में, लेकिन यहाँ पे क्या है कि अलग अलग किया हुआ है, ठीक है।
तो इसी के कारण ये ज़्यादा हो गया। Rankine cycle of system, boilers classification specification आपके होते हैं, फिटिंग एंड एसेसरीज जो कि फिटिंग एसेसरीज होते हैं आपके हो गए, air compressor and their cycles, refrigerator cycle, the principle of refrigerator plant, nozzle and steam turbines. Turbines भी काफी क्वेश्चन आपके पूछते हैं एग्जाम में फ्रेंड्स SSC je में। Properties of classification of fluids, इससे भी आपको मैक्सिमम क्वेश्चन रहेगा। फ्लूइड स्टैटिक्स, इधर जो पार्ट है आपका इसमें क्वेश्चन आपके होंगे। Fluid kinematics, dynamics of ideal fluids, measurement of flow rate, basic principle hydraulic turbine, ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। और सेंट्रीफ्यूगल पंप से भी आपके क्वेश्चन होते हैं। और आप इधर बात की जाए तो ये आपका पहला जो पार्ट है मशीन डिजाइन, और ये जो लो हो गए ये सब भी आपके बहुत सारे इंपॉर्टेंट होते हैं, तो आप सभी टॉपिक्स करके जाएंगे। अब बात है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की, तो इसका सिलेबस भी इस तरीके से है। इलेक्ट्रिकल में सबसे पहले आपको बेसिक कॉन्सेप्ट जो होता है, इलेक्ट्रिकल क्या होती है, इस सब के बारे में भी जानना होगा। उसके बाद circuit law, magnetic circuit, A C fundamentals, measurement and measuring instrument. ये आपका मेजरमेंट एंड मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट, जैसे कि करंट को, वोल्ट मीटर, एम्पेयर, ये सब के बारे में भी आपको, व्हीट स्टोन ब्रिज, ये सब के बारे में भी आपको जानने होंगे। फिर से आपका आता है electrical machine, fractional kilowatt motors and single phase induction motor. देखो सिंगल फेज इंडक्शन मोटर से भी आपके क्वेश्चन रहते हैं, तो ये भी आपका हो गया एक इंपॉर्टेंट पार्ट। सिंक्रोनाइज मशीन, देखो सिंक्रोनाइज मशीन, सिंक्रोनाइज मोटर आप सुने होंगे, ये भी आपसे इससे भी पूछे सकते हैं एग्जामों में, काफी अच्छे खासे क्वेश्चन। फिर जनरेशन है फ्रेंड, जनरेटर होगा यहाँ पर I think. यहाँ पर ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन, कैसे कैसे ट्रांसमिट होते हैं और डिस्ट्रीब्यूट होते हैं। उसके बाद estimating and costing, utilization and electrical engineering और बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स। बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स आपके जो कि इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए जो पढ़ते हैं बच्चे, उसके जो फर्स्ट चैप्टर जो होते हैं वो बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स होते हैं, उसको भी जानना चाहिए आप लोगों को। तो फ्रेंड्स अब आते हैं स्ट्रेटजी में। तो स्ट्रेटजी क्या होगी पढ़ने की सबसे पहले, तो सबसे पहले अगर आप बात करते हैं तो आपका होता है एक प्री प्री एग्जाम जो कि आपको बता दिया हूँ, और मेंस होते हैं। तो जैसे कि आपका कटअप आपको पता है कि जाता है, अगर आप पिछले साल का देख सकते हैं एक सौ दस के राउंड में गया था दो सौ में, तो समझ सकते हैं कुछ इसी जगह पे इसी तरीके के रह सकते हैं। सीट तो इस बार ज़्यादा है पिछले सालों की, लेकिन इसी तरीके से रह सकते हैं। लेकिन आप अगर एक सौ दस लाएंगे तो आपके पॉसिबल नहीं होंगे, आपको इसके लिए कम से कम एक सौ तीस से ऊपर जाना होगा, क्योंकि कन्वेंशनल पेपर में सभी लोग अच्छे मार्क्स नहीं कर पाते हैं। तो इसके लिए आपके स्ट्रेटजी भी बहुत अच्छी होनी चाहिए। तो आप देख सकते हो कि सबसे पहले जो आपके पास है स्टडी मटेरियल जो है, आपके अच्छे प्रॉपर बुक्स और स्टडी मटेरियल होना चाहिए। देखो मैं एक चीज़ और बोलूँगा, थोड़ा सा आपके बहुत लोगों को अच्छा नहीं लगेगा, जैसे कि आप लोग बहुत सारे लोग मेडिजी से पढ़ाई करते हैं, ठीक है। मेडिजी वाले आपके जो मटेरियल होते हैं उसके जो बेसिक होते हैं, अगर आप उतना भी कर लोगे तो सही है, लेकिन आप लोग ज़्यादा हार्ड करने के चक्कर में रहते हो। और यहाँ पे जो लेवल होती है वो डिप्लोमा के लिए होती है, ठीक है ना। ये नहीं कि ए ई का लेवल है या आपके ई एस का लेवल है, उस तरीके से लेवल नहीं होते हैं SSC je के।
तो आपको समझना होगा कि आपको डिप्लोमा लेवल की तैयारी करके चलनी है, बेसिक चीज़ों का एकदम आपके टंग पे होना चाहिए, तो उस तरीके से आपके पास उसी तरह का मटेरियल होना चाहिए। जैसे कि मैं आपको कल भी सजेशन दूंगा कुछ बुक्स के, तो वो अगर आप ले लेते हो और प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन पेपर हैं वो भी आप सॉल्व करते हो, उसको रेगुलर लगाओ तो आपके अच्छे चांसेस बनते हैं। आपके जो डाउट होते हैं लास्ट समय के लिए नहीं रखने, clear all your basic concept. देखो बेसिक कंसेप्ट का यहाँ पे आपकी बातें हैं, बेसिक कॉन्सेप्ट अगर क्लियर हो जाता है वो भी आपके शॉर्ट ट्रिक से, क्योंकि आपको टाइम बहुत ही दो घंटे में आपको समझ सकते हो आपके कितने क्वेश्चन, यानी कि दो सौ क्वेश्चन होते हैं प्री एग्जाम में, एक सौ बीस मिनट में आपके दो सौ क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। और आपके रीजनिंग भी अगर देते हो तो कुछ कुछ उसमें भी सॉल्व करने होते हैं, तो सॉल्व करने में उसमें टाइम लगता है, तो इसीलिए शॉर्ट ट्रिक तरीके से आप लोग को करना है। आगे हम बात करते हैं, तो आगे है आपका कैसे कर सकते हैं इन सभी चीजों को लेकर। तो आपको रेगुलर पढ़ाई करनी होगी, ये नहीं कि मैं ग्यारह घंटा बारह घंटा का बात कर रहा हूँ, इतना भी कोई नहीं पढ़ सकता है, वो पढ़ता है तो वो आपको झूठ बोलता है, पढ़ता नहीं है, सोता है। आप मैं बात करता हूँ कि एट टू टेन आवर्स आपको रेगुलर, ये नहीं कि जैसे कि एक दिन पढ़े और दो दिन नहीं पढ़े, तो उस तरीके से नहीं करना है। आठ से दस घंटा आपको पढ़ना ही पड़ेगा। उसमें आप रिवीजन करो, उसमें आप जो भी टॉपिक्स है, जो भी सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग पढ़ो और एक सीरियल वाइज चलो। ये नहीं कि कभी यहाँ से कूद कर यहाँ जा रहे हैं, यहाँ से कूद कर यहाँ जा रहे हैं। कोई भी आप एक टॉपिक सिस्टम उठाते हो तो उसको खत्म करो, तभी उसमें दूसरे टॉपिक्स में जाओ। आप टाइम मैनेजमेंट की बात करते हैं, टाइम मैनेज आपको कैसे करना है, आपको हर एक चीज के लिए टाइम देना है। आपका सुबह से जो दिनचर्या है वो शाम तक कैसे जाता है, उसमें आप आठ से दस घंटे कैसे निकालते हैं, वो भी आपको इस पर बहुत ज़्यादा डिपेंड करेगा आपको क्रैक करने में इस एग्जाम को। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप सुबह पर अगर आप पढ़ लेते हो, देखो सुबह का पढ़ा हुआ बहुत याद होता है, तो आप अगर दो घंटा सुबह में देते हो तो आप देखोगे उसमें अच्छा फायदा आपके लिए करेगा। फिर से फ्रेंड्स रिवीजन, रिवीजन बहुत सारे लोग छोड़ देते हैं और लास्ट समय के लिए रखते हैं और पता चलता है कि आते आते एग्जाम आ गया और उसके बाद हम लोग एग्जाम का रिव्यू देखने लगे, ये एग्जाम में कैसा पेपर आ रहा है, इस एग्जाम में कैसा पेपर आ गया, आपका तेईस का है तो आप पंद्रह से ही रिव्यू देखने लगे और आप रिवीजन नहीं कर पाए। तो वैसा नहीं करना आपको। रिवीजन करने के लिए आपको वीक के लास्ट में अगर आप करोगे तो आप सब कुछ भूल जाओगे उस तरीके से करोगे तो। लेकिन अगर आप वीक के लास्ट में यानी कि सैटरडे संडे को आप दिन बना लो, आप उसी दिन आप रिवीजन करो, ठीक है। और जितना पढ़े हो उस वीक में उस सब का रिवीजन करो, तो साथ साथ आपका पुख्ता होते चलेगा आपका पढ़ाई भी और रिवीजन भी, और आपको देखोगे कि अच्छे खासे आपके पकड़ उस पर सब्जेक्ट पे बन जाते हैं। फिर से अगर मॉक टेस्ट है फ्रेंड्स, अगर देखो इसमें मैं बोल सकता हूं कि आप अगर ऑफलाइन भी है, क्योंकि ऑनलाइन बहुत कम मिलता है, ऑफलाइन में अगर आपको कहीं से मिल रहा है नहीं तो आप प्रीवियस ईयर के पेपर को भी आप मॉक टेस्ट में कन्वर्ट करके उसको खुद से सॉल्व करने की कोशिश कर सकते हो, फिर आंसर बना के अपना देख सकते हो कि कितना आ रहा है। अभी मॉक टेस्ट आप देना स्टार्ट कर सकते हैं क्योंकि अभी पेपर आने वाले हैं।
तो फ्रेंड्स इस तरीके से आपके सभी चीज मैं एक ही वीडियो में बना दिया। कल के वीडियो जरूर देखें आप लोग, क्योंकि उस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको कैसे कैसे बुक्स आपको परचेज करने हैं और जो नहीं है, क्योंकि आप थोड़ा सा अगर खर्चा कर कर आप अगर एग्जाम क्रैक कर सकते हो तो उससे अच्छी बात कोई हो नहीं सकती है। तो friends thanks thanks for watching my video. Subscribe कर ले हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो। S S C je का हम लोगों ने काफ़ी ज़्यादा अपडेट किया था पहले दो हज़ार सत्रह में और दो हज़ार अठारह में आप लोग देखे होंगे, दो हज़ार सोलह से भी मैं बात कर रहा हूँ। तो मेरे वीडियो ज़्यादा चलते हैं आपके SSC je के, आप मेरे जाके प्लेलिस्ट में बहुत सारे वीडियो को देख सकते हैं SSC je से रिलेटेड। तो फॉलो करें इसीलिए फेसबुक को, ट्विटर को, इंस्टाग्राम पर, गूगल प्लस पे, और वीडियो को लाइक करें जरूर फ्रेंड्स, और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। Thanks thanks for watching my video.